जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Mishra academy Jabalpur में। करंट की श्रृंखला के अंतर्गत आज का हमारा टॉपिक है सरस्वती सम्मान वर्ष 2022। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, तमिल लेखिका शिवशंकरी जी का चयन किया गया है सरस्वती सम्मान वर्ष 2022 के लिए। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम इस सम्मान के बारे में, साथ ही शिवशंकरी जी के बारे में जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न होंगे उन्हें कवर करने जा रहे हैं। आपको यहाँ पर बता दें, विगत वर्षों में भी सम्मानों से प्रश्न पूछे गए हैं और यही एक प्रमुख कारण है कि हमने इस सम्मान का चयन किया है आपसे डिस्कस करने हेतु। तो चलिए ठीक है, हम इसका प्रारंभ करें। सर्वप्रथम बात की जाए सरस्वती सम्मान वर्ष 2022 की, तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बिंदु है बत्तीसवां। चूंकि इस सम्मान का प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया, तो यहाँ हमें देखने मिलता है कि यदि हम एक क्रम की बात करें उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर वर्ष 2022 तक का, तो यह जो क्रम है दोस्तों यह है बत्तीसवां। तो एक प्रश्न आपसे डायरेक्ट ऐसे भी हो सकता है कि बत्तीसवां सरस्वती सम्मान निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया। तो यहाँ नाम महत्वपूर्ण है तमिल लेखिका शिवशंकरी जी का, जिन्हें उनके वर्ष 2019 के प्रकाशित संस्मरण सूर्यवंशम हेतु इस सम्मान के लिए चुना गया। और अब आगे बात की जाए दोस्तों, इसमें और क्या महत्वपूर्ण बिंदु हो सकते हैं, तो सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट है कि जो यह संस्मरण है सूर्यवंशम, यह किस भाषा में प्रकाशित, तो यह प्रकाशित हुआ है दोस्तों तमिल भाषा में। और इसके बाद जो और महत्वपूर्ण हो सकता है वो ये, चूंकि इस वर्ष का हमें यहाँ पर देखने मिल रहा है कि ये सम्मान एक महिला को प्रदान किया जा रहा है, तो आपसे एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि सरस्वती सम्मान पहली बार निम्नलिखित में से किस महिला को प्रदान किया गया या किन्हें दिया गया। अब आगे बात की जाए कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की, तो वर्ष 2021 के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकता है किसे प्रदान किया गया, तो आप नाम नोट कीजिए, रामदरस मिश्र जी। इन्हें इनकी रचना मैं तो यहाँ हूँ के लिए यह सम्मान वर्ष 2021 में प्रदान किया गया था। और आपको यहाँ पर बता दें, यह जो सम्मान था इन्हें हिंदी भाषा की इनके रचना हेतु प्रदान किया गया था। बात की जाए वर्ष 2020 के सम्मान की दोस्तों, तो यहाँ पर नाम हमें देखने मिल रहा है शरण कुमार लिम्बाले। शरण कुमार लिम्बाले जी को यह सम्मान वर्ष 2020 में इनके उपन्यास सनातन हेतु, जो कि मराठी भाषा का उपन्यास था, उन्हें प्रदान किया गया। अब आगे बात की जाए दोस्तों, यह सम्मान पहली बार किसे प्रदान किया गया, तो यहाँ महत्वपूर्ण नाम है वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में यह सम्मान हरिवंश राय बच्चन जी को उनकी आत्मकथा हेतु प्रदान किया गया। और अब आप देख रहे हैं उनकी जो आत्मकथा है दोस्तों वो हिंदी भाषा में, ठीक है। तो यहाँ से हमारे लिए हिंदी के सेक्शन से या हिंदी के क्षेत्र से प्रश्न हो सकता है कि हिंदी के लिए या हिंदी भाषा में सरस्वती सम्मान निम्नलिखित में से किन्हें प्रदान किया गया है या किन्हें प्रदान नहीं किया गया। तो अभी हमें दो नाम तो देखने मिल रहे हैं। सबसे पहला नाम है यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यानवे में हरिवंश राय बच्चन जी को हिंदी भाषा क्षेत्र के लिए यह सम्मान प्रदान किया गया। और इनके अलावा जो दूसरा नाम है दोस्तों वो हमें देखने मिल रहा है वर्ष 2021 में रामदरस मिश्र जी को मैं तो यहाँ हूँ उनकी रचना हेतु उन्हें हिंदी भाषा के लिए यह अवार्ड प्रदान किया गया। अब तीसरा नाम जो है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और इसके अलावा दोस्तों जो एक और महत्वपूर्ण प्रश्न था कि यह अवार्ड पहली बार किस महिला को प्रदान किया गया, यह भी महत्वपूर्ण होगा। तो ये तो बात थी अवार्ड की, अवार्ड जिन्हें प्रदान किया गया। और अब हम बात करते हैं इस सम्मान से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की।
तो सम्मान के बारे में यदि हम बात करें तो स्थापना से प्रश्न हो सकता है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा की गई। अर्थात यह सम्मान किन के द्वारा प्रदत्त किया जाता है दोस्तों, तो वह संस्थान है के के बिरला फाउंडेशन। आगे यदि बात की जाए इसके तहत प्रदत्त राशि, तो पुरस्कार राशि है 15 लाख रुपए। इसके अलावा प्रशस्ति पत्र और पट्टिका भी प्रदान की जाती है। और अब आगे बात की जाए यह सम्मान किन किन भाषाओं में प्रदान किया जाता है, तो आपको बता दें कि संविधान की 8वीं अनुसूची में सम्मिलित 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा में लेखक की एक उत्कृष्ट कृति हेतु यह अवार्ड प्रदान किया जाता है। अर्थात दोस्तों यहाँ पर कोई बंधन नहीं है, बस एक महत्वपूर्ण जो पहलू है वो ये कि आप संविधान की 8वीं अनुसूची की 22 भाषाओं में से किसी एक भाषा में आपकी कृति हो तो यह अवार्ड उन्हें प्रदान किया जाता है। और जैसा कि अभी हमें देखने मिल रहा है, यह अवार्ड तमिल में भी प्रदान किया गया है, इसके अलावा मराठी में भी है, हिंदी में भी है। और अब आगे बात की जाए भारतीय नागरिक द्वारा विगत 10 वर्षों में प्रकाशित उत्कृष्ट कृति हेतु यह अवार्ड प्रदान किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों यदि हम बात करें तो के के बिरला फाउंडेशन न केवल सरस्वती सम्मान बल्कि व्यास सम्मान और बिहारी सम्मान भी प्रदान करता है। तो ये तो बात हुई सरस्वती सम्मान की। और अब हम बात करते हैं शिवशंकरी जी के जीवन के बारे में। तो आपको बता दें शिवशंकरी जी का जन्म मद्रास तमिलनाडु में 14 अक्टूबर 1942 को हुआ। इनका साहित्यिक जीवन 5 दशकों से भी अधिक का रहा। लगभग 36 उपन्यासों, 150 लघु कथाओं, 15 यात्रा वृतांतों, निबंधों के साथ संग्रहों और पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी सहित 3 जीवनियों की लेखिका रही हैं शिवशंकरी जी। तो यहाँ पर सरस्वती सम्मान से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण पहलू थे वे कंप्लीट होते हैं। आपको एक बार फिर से रिकॉल करा दें, जो महत्वपूर्ण प्रश्न होगा वो ये कि सरस्वती सम्मान वर्ष 2022 का किसे प्रदान किया गया, तो तमिल लेखिका शिवशंकरी जी को उनके संस्मरण सूर्यवंशम हेतु प्रदान किया गया। तो चलिए ठीक है दोस्तों, आज आपसे विदा लेते हैं। मुलाकात जल्द ऐसे ही किसी महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।